Good evening students, God bless you all. और आज जो कंपनी का Part -2 आज मैं आपको लॉन्च करूंगा इसको, और इसमें मैं आगे के टॉपिक पढ़ाऊंगा। तो प्रीवियस क्लासेस में जो मैंने टॉपिक पढ़ाए थे, कंपनी के बेसिक्स फंडामेंटल्स क्लियर किए थे, जिन बच्चों ने नहीं देखी है video Part 1 को जरूर देखें। और आज Part 2 में आज जो मैं आपको कराने जा रहा हूँ वो बोर्ड में 3 मार्क्स का क्वेश्चन श्योर शॉर्ट आता है, यानी कि इसमें आना ही आना है। पहले ये 4 मार्क्स में आता था, अब ये 3 मार्क्स का हो गया है। कंपनी मैंने आपको बताया था 18 मार्क्स की है, 18 मार्क्स आपके जाने नहीं चाहिए। एक एक चीज इसमें ऐड होती जाएंगी, एक एक चीजें आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी चीज कहाँ से आ रही है। हो सकता है यहाँ से कोई एमसीक्यू भी बन के आ जाए, लेकिन 3 मार्क्स का क्वेश्चन आज आप घर से ले जाएंगे जो video देख रहा है। तो स्टार्टिंग से समझ लेते हैं पहले है क्या। सबसे पहले आता है, क्योंकि आपको यहाँ पे ना बैलेंस शीट बनाने के लिए आती है, जो आपने इलेवेंथ और इलेवेंथ में जो बैलेंस शीट बनाई या पार्टनरशिप में जो बैलेंस शीट बनाई, अब उस बैलेंस शीट बनाने का तरीका भी चेंज हो गया, उसका पूरा फॉर्मेट चेंज हो गया। वो बैलेंस शीट अब नहीं बनाते जो आपने पहले बनाई थी। वो ट्रेडिशनल फॉर्म में जो बैलेंस शीट बनाते थे ना, वो लिखते थे वो एक तरफ एसेट्स, एक तरफ लायबिलिटी और बीच में वो, है ना, उस तरीके से अब बैलेंस शीट नहीं आती है। बैलेंस शीट बनाने का फॉर्मेट चेंज है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। पहले तो समझ लेते हैं कि कंपनी के सबसे पहले आता है एथोराइज्ड कैपिटल, दूसरा नाम सुना होगा आपने इश्यूड कैपिटल, तीसरा है सब्सक्राइब कैपिटल। सर ये है क्या? अभी तक तो आपने पार्टनर्स कैपिटल ही सुना था या प्रोप्राइटर की कैपिटल ही सुना था, रामलाल मोहनलाल की कैपिटल ही सुना था। अब ये अथोराइज कैपिटल कौन सी भला आ गई है, इश्यूड कैपिटल कौन सी आ गई, सब्सक्राइब कैपिटल। लेकिन आज जो आप पढ़ रहे हैं बेटा, आज साथ के साथ आप यहाँ ध्यान रखें, अगर आज का ये चैप्टर तैयार हो जाता है तो आपका एक राह और आसान हो जाएगी बीकॉम की। आप बीकॉम करें, बीबीए करें, सीएमए करें, सीए करें, सीएस करें, कुछ भी कोर्स करते हैं, यानी कि आफ्टर ट्वेल्थ, उसमें ये कंपनी आती ही आती है। इसको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग भी बोलते हैं। आगे इसका नाम चेंज हो जाता है, कंपनी अकाउंट की जगह कॉर्पोरेट अकाउंट हो जाता है, क्योंकि आप जॉब करोगे कॉर्पोरेट सेक्टर में करोगे, है ना, तो अब थोड़ा सा चेंजेस होगा, लेकिन इसको समझना होगा है क्या। सबसे पहले कैपिटल आती है एथोराइज्ड कैपिटल। एथोराइज्ड कैपिटल को हम बोलते हैं नॉमिनल कैपिटल और रजिस्टर्ड कैपिटल। ये वो कैपिटल होती है जो कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल होती है, जिससे कंपनी रजिस्टर्ड होती है। मान लेते हैं 50,000 करोड़ से मेरी कैपिटल रजिस्टर्ड हुई, तो ये मेरी एथोराइज्ड कैपिटल है, ये मैक्सिमम कैपिटल है, इससे ज्यादा के shares मैं मार्केट में इशू नहीं कर सकता। ये मेरी डेड कैपिटल हो जाती है, मतलब फिक्स कैपिटल हो जाती है। मार्केट में मैक्सिमम कैपिटल है ये। ये मुझे अपने मेमोरेंडम में शो करना होगा, जिस नाम से मैं कंपनी बना रहा हूं या कंपनी को मैं जो भी ऑब्जेक्ट मैंने डिफाइन किए हैं, तो जो मैं जिस मैं बताऊंगा ना मेरे कितने हजार करोड़ की कंपनी है, है ना, तो जिससे मुझे अपनी कैपिटल को रजिस्टर करना है, तो वो बन जाती है मेरी मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में रजिस्टर्ड कैपिटल या एथोराइज कैपिटल या मैक्सिमम कैपिटल या नॉमिनल कैपिटल। इस कैपिटल को हम कहते हैं। ये कैपिटल हम बढ़ा नहीं सकते, घटा नहीं सकते, बढ़ा नहीं सकते, ये फिक्स कैपिटल होती है हमारी।
ठीक है, जब कंपनी स्टार्ट की जाती है तो कंपनी की मेमोरेंडम एसोसिएशन में हम अपनी कैपिटल को डिसाइड करते हैं कि कितने हजार करोड़ से हम अपनी कंपनी को लॉन्च कर रहे हैं या ओपन कर रहे हैं। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। तो ये कंपनी की क्या होती है, फिक्स कैपिटल। कभी भी कंपनी मतलब इससे ज्यादा की शेयर मार्केट में इशू नहीं कर सकती। तो मेरी अगर पचास हजार करोड़ की बात कर रहा हूं तो पचास हजार करोड़ की मेरी कैपिटल हो गई। अब उसमें से मैंने कितने इशू किए, इशू का मतलब है मैं पब्लिक को कितने इशू कर रहा हूं shares. सारे shares इशू नहीं करता, अगर मैंने सारे shares इशू कर दिए तो मेरे पास कहां रह जाएगा, ना तो मेरा मैनेजमेंट रहेगा। तो कंपनी क्या करती है, जो बड़ी कंपनीज है, आगे जाके आप ट्वेल्थ के बाद एक और पढ़ोगे होल्डिंग कंपनी के अकाउंट, तो इक्यावन परसेंट शेयर जिसके पास हैं, इक्यावन परसेंट शेयर के पास हैं, वो तो होल्डिंग कंपनी हो जाती है, मतलब वो मेन कंपनी है, उसका मैनेजमेंट भी उसका रहेगा, डायरेक्टर्स भी उसके रहेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, चेयरमैन सब उसके रहेंगे। अब बचा हुआ जो हिस्सा है उनचास परसेंट या इससे कम, कई बार कंपनी क्या करती है पिचहत्तर परसेंट शेयर अपने पास रखती है, पच्चीस परसेंट शेयर मार्केट में इशू कर देती है। तो वो पच्चीस परसेंट जो शेयर हैं जो मार्केट में लॉन्च किए गए हैं, उन शेयरों को क्या करते हैं, पब्लिक को इशू किया जाता है, वो बन जाती है इशूड कैपिटल। अथोराइज कैपिटल कितनी है मेरी, मैंने अभी बताया आपको, पचास हजार करोड़ से मेरी कंपनी खुली है, जिसमें से जिसका मैंने पच्चीस परसेंट शेयर इशू कर दिया है, या पचास परसेंट नहीं करूंगा मैं, उनचास परसेंट से कम शेयर इशू करूंगा, चालीस परसेंट शेयर इशू कर दिए, तीस परसेंट शेयर इशू कर दिए, सारे शेयर इशू ना करके हमने कम कर दिए। इक्यावन परसेंट से ज्यादा शेयर, इक्यावन परसेंट हमेशा किसके पास रहेंगे, जो मेन कंपनी के ऑनर हैं उनके पास रहते हैं ये शेयर। इशूड कैपिटल वो होती है जो मैं पब्लिक को इशू करता हूं, पब्लिक को, जो पब्लिक को इशू किए जाते हैं। अब इशू तो मैंने कितने करे हैं, मैंने आपको बताया कि मान लेते हैं इस पचास हजार करोड़ का मैंने थर्टी परसेंट इशू कर दिया, कितना थर्टी परसेंट इशू किया, तो कितना होगा, पंद्रह हजार करोड़। पंद्रह हजार करोड़ के मार्केट में शेयर इशू कर दिए। अब पब्लिक इसे अप्लाई करती है। कई बार क्या होता है, हमारे shares जितने हमने शेयर इशू किए उतने ही शेयर बिक जाते हैं, तो सब्सक्राइब कैपिटल वो होती है जो पब्लिक ले लेती है, जो पब्लिक खरीदती है हमसे, वो हो जाती है सब्सक्राइब। इशू मैंने जितने किए अगर उतने के ही एप्लीकेशन आ गई तो बन जाएगी सब्सक्राइब कैपिटल उतनी। पर यह ध्यान रखना है, पब्लिक कंपनी को जितने शेयर इशू करती है उसका नब्बे परसेंट सब्सक्राइब होना बहुत जरूरी है। अगर ऐसा नहीं होता है तो बचे फिर जितना पैसा कंपनी के पास आता है तो कंपनी को वो सारा पैसा वापस करना पड़ता है। इसीलिए इसको मिनिमम कैपिटल भी बोलते हैं कि मिनिमम कैपिटल कंपनी को लेनी पड़ती है। अगर पब्लिक कंपनी बनना है तो पब्लिक का कॉन्फिडेंस जीतना होगा और पब्लिक से शेयरों का पैसा लेना होगा। तो ये हमारे को ध्यान रखना है, नब्बे परसेंट इशू कैपिटल का हमारे को सब्सक्राइब होना बहुत जरूरी है। तो कंपनी क्या करती है, इसके लिए अंडरराइटर्स अपॉइंट करती है। अंडरराइटर जैसे आपने सुना होगा, जैसे प्रॉपर्टी के लिए हम क्या करते हैं, प्रॉपर्टी डीलर के पास जाते हैं। प्रॉपर्टी डीलर क्या होता है, उन प्लॉट्स को खरीद लेता है, कम दाम पे खरीद लेता है और बाकी क्या करते हैं फिर मार्केट रेट पे उनको सेल आउट करता है। तो ऐसी अंडर राइटर्स भी होते हैं। कंपनी क्या करती है, अंडर राइटर्स अपॉइंट करती है, अंडर राइटर को कमीशन देती है। अगर वो shares पब्लिक ने नहीं खरीद पाए तो फिर अंडर राइटर को खरीदने पड़ते हैं वो सारे shares. ठीक है, ये भी आप पढ़ोगे, अंडर राइटिंग का भी एक चैप्टर है आपके आफ्टर ग्रेजुएशन में, वो सारे टॉपिक्स हैं। और यार आप बने रहो मेरे साथ, मुझे मतलब आप डायरेक्ट आप जब बीकॉम में आओगे, बीकॉम में किसी टॉपिक में कहीं प्रॉब्लम आएगी तो आप वो भी टॉपिक लिखना, मैं वो भी पाऊंगा आपको। Accounts अब तो कहीं तक भी पूछो सारे कराऊंगा। ठीक है, तो इसके बाद आता है सब्सक्राइब कैपिटल, क्लियर हुआ। अब ये क्वेश्चन आएगा, यही तीनों के एक एक नंबर हैं आपके, ये समझ में भी आना चाहिए, पहचान में भी आना चाहिए। सबसे पहला छोटा सा रिवीजन करें, एथोराइज कैपिटल क्या होगी कंपनी की, मैक्सिमम कैपिटल होगी, फिक्स कैपिटल होगी, इससे ज्यादा के शेयर इशू नहीं कर सकते, ये हमारे मेमोरेंडम में फिक्स होते हैं। सेकंड क्या हो गया, इशूड कैपिटल। इशूड कैपिटल वो कैपिटल होती है जो हम पब्लिक को इशू करवाते हैं। थर्ड कौन सी होती है, सब्सक्राइब। सब्सक्राइब जो पब्लिक ले लेती है। ठीक है, अब ये तीन केस आते हैं इसमें, कितने केस आते हैं, तीन केस। पहला केस आता है पंद्रह हजार शेयर इशू किए, पंद्रह हजार के लिए एप्लीकेशन आ गई, पंद्रह हजार इशू किए, चौदह हजार के लिए एप्लीकेशन आई, पंद्रह हजार इशू किए, पंद्रह हजार से ज्यादा के लिए एप्लीकेशन आ गई, बीस हजार, पच्चीस हजार, पचास हजार। ओवर सब्सक्राइब तो तीन गुना, पांच गुना, दस गुना भी हो जाता है। मतलब जितने एप्लीकेशन हमने मांगी नहीं थी उससे ज्यादा के लिए एप्लीकेशन आ गई। जैसे वैकेंसीज में होता है ना, आपकी वैकेंसी होती है सौ सीटों की, एप्लीकेशन आ जाती है एक लाख की, तो कितने ओवर सब्सक्राइब हो जाते हैं। ऐसी कंपनी के जो अच्छी अच्छी कंपनी के shares होते हैं वो जल्दी से मिलते नहीं है, तो वो ओवर सब्सक्राइब हो जाते हैं। जैसे आज मुकेश अंबानी किसी किसी का आईपीओ लॉन्च करता है तो वो सबसे ज्यादा जैसे ही वो लॉन्च करेगा, लॉन्च करते ही वो भर जाता है, क्योंकि लोग उसकी कंपनी में ज्यादा से ज्यादा पैसा लगाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है रिलायंस पे आज सबका विश्वास है। रिलायंस मतलब भरोसा, विश्वास। तो आज क्या कहते हैं, कुछ लोगों का तो कंपनी बात करते हैं जिन्होंने कभी रिलायंस का शेयर दस रुपये का खरीदा था, तो आज तो वो करोड़पति अरबपति बन गए हैं इससे। तो shares यही चीज़ है, shares के बारे में बहुत कुछ जानने के बीच बीच में टॉपिक आता रहेगा तो मैं आपको समझाता भी रहूंगा। तो अभी आज एक बैलेंस शीट सिखाते हैं, क्योंकि मैंने बात कह दी आपसे कि तीन मार्क्स आज भर ले जाएंगे, तो तीन मार्क्स को समझेंगे कैसे। ठीक है, ठीक है। सबसे पहले ये जो बैलेंस शीट बनाएंगे ये वन मार्क्स की है। ठीक है, balance sheet of X Y Z limited. अब यहां पे लिखेंगे एज एट, अभी तक आप लिखते थे एज ऑन, अब यहां लिखेंगे एज एट। अब मान लेते हैं इकतीस तीन दो हजार तेईस, बहुत छोटी सी बैलेंस शीट है और इसी बैलेंस शीट का आपको वन मार्क्स मिलना है।
पहला आता है equity and liability, equity and इसमें आएगा शेयर होल्डर फंड्स और इसके अंदर आएगा share capital, और वो अमाउंट हमारी यहाँ पे लिखी जाएगी और इसको लिखने के आपके वन मार्क्स हैं। लेकिन इसके लिए आपको बनाना पड़ेगा नोट्स टू अकाउंट। अब ये share holder equity and liability format में आता है, सबसे पहले इक्विटी एंड लायबिलिटी, ये मेजर हेड और माइनर हेड आएंगे। इस टॉपिक को क्लियर करने का मतलब है आपका एक टॉपिक थर्ड बुक का और क्लियर होगा, जिसमें हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बैलेंस शीट्स वगैरह को समझेंगे कि कौन-कौन से हेड आते हैं, मेजर हेड और माइनर हेड जो आते हैं, सब हेड जो आते हैं, उनको समझना होगा। वो भी क्वेश्चन आपका बोर्ड में तीन मार्क्स का श्योर शॉट आता है। तो इस टॉपिक को समझेंगे तो वो टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा। और एक और टॉपिक इससे रिलेटेड आ जाता है, रेशियो एनालिसिस। आप रेशियो एनालिसिस को भी इसी के माध्यम से सीखेंगे। लेकिन अगर किसी को पार्टनरशिप नहीं आती है तो घबराने वाली बात नहीं है, पार्टनरशिप का इस टॉपिक से कोई भी लेना देना नहीं है। इस चैप्टर को समझना बहुत आसान है। जनरल एंट्री तो सभी कर लेते हैं, आगे जाके मैं आपको बताऊंगा वही आठ एंट्री घिसी पिटी एंट्री है वो हर बार आएंगी, और उनमें जो डिजिट फिट करनी है खेल उसी का है। वो कैलकुलेशन अगर आप डे वन से प्रैक्टिस करेंगे तो आप जरूर कर पाएंगे, नहीं तो दिक्कत आएगी आपको। तो यहां तक I hope समझ में आ गया होगा। सबसे पहले हेडिंग क्या हमारी, equity and liability. Equity and liability, equity में आते हैं shares, इक्विटी में क्या आते हैं shares, जिसमें इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, दोनों तरह के shares की बात हो रही है। फिर आता है आपका लायबिलिटीज। लायबिलिटीज आपकी दो होती है, एक होती है आपकी external liability, long term liability, एक होती है शॉर्ट टर्म, जिसे हम डेप्ट कहते हैं, इसे कहते हैं हम डेप्ट, लॉन्ग टर्म डेप्ट और शॉर्ट टर्म डेप्ट। लॉन्ग टर्म डेप्ट में आएंगे डिबेंचर्स, बैंक के लोन्स वगैरह, और शॉर्ट टर्म डेप्ट में आएंगे आपके क्रेडिटर्स वगैरह, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, शॉर्ट टर्म जो आपने ऑब्लिगेशंस को पे करना है वो लायबिलिटीज में आएंगे। फिलहाल हम पढ़ रहे हैं इक्विटी की बात कर रहे हैं, तो इक्विटी में आए शेयर होल्डर फंड। अब शेयर होल्डर फंड्स क्या होते हैं? शेयर होल्डर कंपनी के ऑनर होते हैं, उनका फंड क्या हुआ? उनकी कैपिटल, उनका रिजर्व में पड़ा हुआ पैसा भी उनका ही है, जनरल रिजर्व वगैरह जो है उनके रिजर्व फंड में जो पैसा पड़ा है वो भी उन्हीं के हैं, ये सब उसी के पार्ट है। तो फिलहाल इसमें बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, हमें शेयर कैपिटल फिट करनी है और इसके लिए लिखना है नोट टू अकाउंट में जाके फिट करना है। नोट टू अकाउंट है 1, बस। अब वो नोट टू अकाउंट्स हम बनाएंगे इस वाले फॉर्मेट में, इसके बाद इसी को हम क्वेश्चंस के रूप में करवाएंगे। नोट टू अकाउंट, सबसे पहला आता है इसमें शेयर कैपिटल। हम किसका बना रहे हैं यहाँ पे देखें, शेयर कैपिटल का बना रहे हैं ना यहाँ पे, यही इसका नोट टू अकाउंट बनाएंगे शेयर कैपिटल, क्योंकि हम इसी का नोट नंबर 1 लिख रहे हैं। नोट टू अकाउंट का मतलब है जो 1 नंबर का नोट है वो यही जो अमाउंट है वो यहाँ पे फिट करनी है आपको, ठीक है। इसके एक मार्क्स मिल रहे हैं आपको, लेकिन ये एक मार्क्स तब आएंगे जब ये सही होगा। ये सही होगा तो आपके पूरे 3 मार्क्स आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले शेयर कैपिटल में आता है एथोराइज कैपिटल। क्या आता है हमारा? एथोराइज कैपिटल, जो मैंने आपको बताया था ये क्या होती है, कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल होती है, एथोराइज्ड कैपिटल। अब मैं एक क्वेश्चन आपको लिखवा रहा हूं, उसी को हम कॉमन क्वेश्चन के रूप में समझेंगे। बहुत ही आसान है, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है। यहीं पे एक क्वेश्चन लिख रहे हैं हम, तो मैं आपको एक क्वेश्चन कराऊंगा, जिस ये क्वेश्चन मैंने बोर्ड पे लिख दिया है। तो यहाँ पे हम समझते हैं कि क्वेश्चन बैलेंस शीट के रूप में कैसे करेंगे। ये क्वेश्चन बड़ा स्टार्टिंग है, इससे थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। पहले ये बेस समझ लेते हैं, इसके बाद जो मैं क्वेश्चन कराऊंगा इसी का थोड़ा सा एडवांस कराऊंगा, वही क्वेश्चन एग्जाम में आता है, मैं वो भी बताऊंगा कि क्वेश्चन क्या आएगा। डिजिट चेंज होगी बस केवल बोर्ड में, बाकी क्वेश्चन सेम टू सेम आपको वैसे ही देखने के लिए मिलेगा। तो फिलहाल हम करते हैं, पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लेना। बेसिक मतलब पहले जैसे हम खेलते हैं तो थोड़ा सा स्टार्टिंग में प्रैक्टिस बॉल फेंकते हैं ताकि भैया थोड़ा हाथ सही हो जाए। तो ऐसे ही हमारा एक क्वेश्चन प्रैक्टिस बॉल फेंक रहा हूं मैं आपके पास, ताकि आप इससे बैलेंस शीट को फॉर्मेट को समझ लें कि मैं कहना क्या चाह रहा था। वो कह रहा है एक्स वाई जेड लिमिटेड है, registered with capital divided into 10 lakh, 10 lakh रुपए में डिवाइडेड है 1 लाख shares पे, 1 लाख इक्विटी shares हैं जो 10 रुपए का एक है। रजिस्टर्ड कैपिटल एथोराइज कैपिटल को कहते हैं, registered capital, nominal capital, authorise capital एक ही बात कह रहा है। तो सबसे पहले कह रहा है एथोराइज्ड कैपिटल, इसको आप क्या करेंगे, हाईलाइट करेंगे और यहां पे लिखेंगे 1 लाख shares at the rate of 10 rupees each. एक लाख रुपए, सॉरी एक लाख shares हैं, दस रुपए का एक, तो कितने के हो गए हमारे? दस लाख। समझ में आ गए यहां तक सबको? एक लाख इंटू दस रुपए करोगे तो कितना आएगा? दस लाख। और इसके नीचे आपको दो लाइन खींचनी है ऐसे करके। अगर आप ऐसे करते हैं तो इसका मार्क्स, आधा मार्क्स आपको बोर्ड दे देगा। बहुत टफ है ये, हर क्वेश्चन में ऐसे ही होगा। मतलब हार्ड से हार्ड क्वेश्चन आए, आसान से आसान आए, कैसा भी आए, आपको इसी तरीके से करना है। वो फिक्स होता है ऑथोराइज कैपिटल, कोई ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं आती है, बहुत सिंपल सा ही आता है वो क्वेश्चन। यहां तक समझ में आ गया? अगर नहीं आया तो दोबारा पूछो। आ गया सबको? एक लाख शेयर हमने इशू किए, सॉरी एक लाख शेयर से दस लाख शेयरों से हमारी क्या हुई, दस लाख रुपए से रजिस्टर्ड हुई। एक लाख शेयर थे हमारे दस रुपए के हिसाब से। फिर उसने पब्लिक को कितने के दिए, इशू कितने किए हमने, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो सेकंड कैपिटल आती है हमारी, ये ए है, इसके बाद बी पार्ट आएगा इश्यूड कैपिटल। कौन सी आएगी हमारी?
Issued capital.
Issued capital. Issued capital कितनी की हमने, सेवेंटी फाइव थाउजेंड shares इश्यू किए हमने at the rate of rupees ten each. Seventy five thousand into ten करोगे तो कितना आएगा, सात लाख पचास हजार। ये भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा और आधा मार्क्स आपके खाते में फिर आ जाएगा। ये पता चल गया, एक मार्क्स तो ले गए ना आप, कोई कंफ्यूजन है यहां तक? ये आपके टफ से टफ क्वेश्चन में भी यही फॉर्मेट है, यानी कि आज एक मार्क्स तो आप पूरा ले गए। अब आ जाओ सी पार्ट। सी पार्ट थोड़ा सा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटिव आता है कि जो पब्लिक लेती है, अभी तो आपको मैं आज इस वाले क्वेश्चन में तो दिक्कत नहीं आएगी, आगे जाके थोड़ा सा आएगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे समझ लेंगे तो आगे दिक्कत नहीं आएगी। सब्सक्राइब का मतलब है पब्लिक ने कितने लिए, यहाँ पे पब्लिक कितना ले रही है, सेवेंटी थाउजेंड। कह रहा है रिसीव एप्लीकेशन कितनी हुई, सेवेंटी थाउजेंड shares की। इसका मतलब ये कैपिटल जो है हमारी, वो क्या है हमारी सब्सक्राइब कैपिटल है। तो यहाँ पे आ जाएगा सब्सक्राइब कैपिटल। सब्सक्राइब कैपिटल हमारी seventy thousand share issue at the rate of rupees ten each, कितना आ गया, सेवन लाख। और सेवन लाख के साथ यहां का जो टोटल आएगा वो भी सेवन लाख आएगा। क्या यहां तक समझ में आ गया सबको? यस और नो दोबारा पूछो, कोई डाउट है किसी को?
Yes sir. No sir.
चलिए, और यही सात लाख आप यहां पे लिखेंगे और ये करते ही आपका एक मार्क्स और ये करते ही आपका एक मार्क्स और ये हो गए आपके तीन मार्क्स।
देखो बहुत टफ था बैलेंस शीट, जिसने बैलेंस शीट समझ ली यहाँ पे आगे जाके और क्लियर हो जाएगी। हाँ माधव बताएं आप क्या प्रॉब्लम क्या है बेटा। सत्तर हजार शेयरों को इशू किया गया दस रुपए के हिसाब से, कितने आए कंपनी के पास? सात लाख उसके बैंक अकाउंट में आ गए। और यही हमारा क्या है, सब्सक्राइब कैपिटल का टोटल है। शेयर कैपिटल कितनी आई पब्लिक की? सात लाख। लायबिलिटी तो वो है ना जो मैंने पब्लिक से ली है, पब्लिक को मैंने इशू किया, पब्लिक ने नहीं लिया, तो जो लिया है पैसा वही तो मेरी लायबिलिटी बनेगी, वही तो मेरी कैपिटल है। पब्लिक ने कितने दिए मुझे? सात लाख, तो सात लाख ही मेरी सब्सक्राइब कैपिटल हुई ना। ठीक है, क्लियर हो गया? हाँ बस यही था। इसके बाद इसी क्वेश्चन को घुमाया जाता है, ठीक है, तो इसे नोट कर लो, और जो ऑनलाइन व्यूअर्स हैं स्क्रीनशॉट लीजिए। कितना टाइम हो गया? अच्छा, तो इसके बाद वाले पार्ट्स मैं आपको अगली क्लास में कराऊंगा, थर्ड पार्ट के रूप में। छोटे छोटे पार्ट्स बनाएंगे ताकि आपको भी बोरिंग ना हो। और अगर बेटा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिए और बने रहे शुरू से आप मेरे साथ। इसके कंपनी को हम पंद्रह दिन के अंदर पूरी कंपनी कंप्लीट करेंगे और मेरा वादा है आप कंपनी पूरा सीख के जाएंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मुझे आप Baloni Sir Commerce Classes में इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much, love you all.